तैयार हो जाइए साल के आखिरी हफ्ते के एक्शन के लिए। यहाँ छुट्टियों का मूड माहौल भला ही हो, लेकिन बाजार हल्की मजबूती के साथ शुरुआत करने को है तैयार और ये हफ्ता रहेगा बेहद अहम, क्योंकि आठ हफ्तों की लगातार तेजी के बाद क्या नवा हफ्ता भी रहेगा मजबूत? ये है सवाल आपके मन में, मिलेगा जवाब। स्वागत है आप सबका share bazar live में। नमस्कार, मैं हूं अनिल सिंघवी।
और नमस्कार, मैं हूं दीपांशु भंडारी। तैयार हो जाइए एक्शन के लिए। आखिरी हफ्ते में क्या कुछ होने वाला है खास और आपको कहां रखनी है नजर, इस पर तो अनिल जी से करेंगे बातचीत। और इससे पहले अनिल जी, लंबे वीकेंड के बाद काम पर आ गए, आखिरी हफ्ता है, तीन दिनों की लंबी छुट्टी।
हाँ, तीन दिनों की लंबी छुट्टी आफ्टर लॉन्ग टाइम, बड़ी रिलैक्सिंग और अच्छी, मतलब एंजॉयड। आप तो शायद फ्राइडे भी ऐसा ऐसा लगा मुझे, हाँ दो हफ्ते बाद मिल रहे हैं।
मैं तो फ्राइडे में, मेरे तो चार दिन की छुट्टी हो गई। <laughs> कुछ खास किया?
<laughs> बिल्कुल खास किया, बिल्कुल बेहद खास किया। और इस वीकेंड पे दीप में था तिरुपति, और तिरुपति में एक साल में एक दिन ऐसा होता है जिसे वैकुंठी एकादशी कहते हैं।
जी जी, राइट
तो उस दिन वहाँ पर मंदिर के चारों ओर जो मार्ग है जिसे वैकुंठ मार्ग कहते हैं, वो साल में एक ही दिन के लिए खुलता है।
जी, अच्छा।
और नो डाउट मतलब उस दिन की सबसे ज़्यादा अहमियत है। कहते हैं कि अगर उसने आपने उसकी परिक्रमा कर ली तो आपको मोक्ष की प्राप्ति होती है, और वो उसकी बड़ी ज़बरदस्त मान्यता है। मतलब लाखों की संख्या में वहाँ पर श्रद्धालु पहुँचते हैं इस खास दिन के लिए।
जी,
तो मैंने सोचा कि एक अच्छा अवसर मिला है, लंबा वीकेंड है, तो वहाँ पर जाकर दर्शन किया जाए।
अरे वाह, बहुत बहुत अच्छे तरीके से आपने स्पेंड किया
उसके साथ साथ वहाँ पे पास में श्री कालाहस्ती मंदिर है, और थोड़ा सा दूर वेलोर में एक गोल्डन टेम्पल है, पूरा सोने से बना हुआ है।
जी। अच्छा,
बताया जाए लगभग तीन हज़ार टन तीन हज़ार किलो सोना भाई को पूरे सोने से बना हुआ, अमेजिंग है।
वाह,
मतलब दक्षिण भारत में मंदिर एक से एक मतलब बढ़कर संख्या में भी और मतलब मान्यता में भी, और पुराने ढाई ढाई तीन तीन हज़ार साल के मंदिर इतने मजबूत, जो एक अलग डिवाइन फीलिंग आई है।
बहुत बढ़िया, ग्रैंडियर में भी।
मैंने हमारे चैनल के लिए, हमारे साथियों के लिए और हमारे सारे दर्शकों के लिए बिल्कुल ये मांगा है कि आ, साल दो हज़ार चौबीस हम सब के लिए दो हज़ार तेईस से भी बेहतर साबित हो।
जी, वही मैं भी पूछने वाला था, कुछ स्पेशल <laughs> मांगा आपने?
आप सब लोग प्रसन्न रहें, खुश रहें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें और खूब वेल्थ बनाएं बाजार से, और जो जो काम काज आप बिजनेस करते हैं, प्रोफेशन करते हैं, उसमें भी ये हमने भगवान तिरुपति से प्रार्थना की है। उम्मीद करते हैं आप सबकी इच्छा पूरी हो।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे तरीके से आपने वीकेंड स्पेंड किया, बड़ी इंस्पायरिंग है।
बिल्कुल, तो वीकेंड पे इस बार बजाय घूमने फिरने के मैंने सोचा कि चलो एक बार, और संयोग ऐसा था कि तेईस तारीख को ये आ रहा था शनिवार को, नहीं तो आमतौर पर हम चाहें तो भी छुट्टी नहीं होती तो थोड़ा सा मुश्किल होता है निकल के जाना, लेकिन छुट्टी का दिन और वो संयोग ऐसा बना कि बहुत बढ़िया काम हो गया।
हाँ, ऐसे अच्छा किया कहीं गए नहीं, मनाली हो, गोवा हो, कूर्ग हो, आ, सारी जगह पे ऐसा ट्रैफिक इस वीकेंड पे लगा है।
मतलब सारे,
लोनावला के लिए सात सात आठ आठ घंटे लोग लगे लोग लोनावला जाने में इस वीकेंड।
क्या बात कर रहा है, अच्छा <coughs> Thank God. मैं अच्छा मैं तो वहाँ लो नेटवर्क एरिया में भी था तो बड़ा आनंद आया। तो बिल्कुल ही मतलब वो मतलब कि उस वैसे कहते हैं ना कि भगवान तो हर जगह है, लेकिन फिर आप मंदिर क्यों जाते हैं, है ना?
जी,
लेकिन जो मूर्ति से और उस पर्टिकुलर जगह की जो वाइब्रेशंस और एनर्जी है वो डिफरेंस पैदा करती है। आप याद करने के लिए तो कहीं से भी याद कर सकते हैं, यहाँ बैठकर भी भगवान को याद कर सकते हैं, लेकिन जगह की भी अपनी एक इम्पोर्टेंस है और वो जो फीलिंग आती है वहाँ पर अमेजिंग आउट ऑफ the world.
अलग ही फीलिंग है।
काफ़ी मैंने दर्शकों को पूछा भी था वीकेंड पे कि आप लोगों में से कौन कौन जाके, काफ़ी लोगों ने दर्शन किए, सौभाग्यशाली जिन्हें मौका मिला।
हम्म बिल्कुल, बहुत बढ़िया सर।
एक बार तो लाइफ में जाना ही चाहिए, बिल्कुल जाना चाहिए।
चलिए, तो इसी अच्छे गुड वाइब्स के साथ हम भी शो की करते हैं शुरुआत, और अनिल जी ने कुछ बढ़िया प्रार्थनाएं भी की हैं हमारे लिए। बताएं सर, आज के लिए क्या कहते हैं?
ट्रिगर्स आज के दीप ठीक ठाक है, मिले जुले हैं। शुक्रवार को अमेरिकी बाजार मिले जुले बंद हुए, कोई बहुत तेजी नहीं, बहुत मंदी नहीं। डाउ हल्का गिरा है तो नैस्डैक हल्का चढ़ा है। आ, कल तो दुनिया भर के बाजार बंद थे ही क्रिसमस के मौके पर। कच्चा तेल अस्सी डॉलर के नीचे बना हुआ है। और इसके अलावा आपके लिए संकेतों में इन्फोसिस को लेकर थोड़ी सी खराब खबर आती दिखी है। साढ़े बारह हज़ार करोड़ का एक कॉन्ट्रैक्ट था, वो कॉन्ट्रैक्ट रद्द होने की खबरें आई हैं, उसका असर दिखेगा। विप्रो के लिए भी थोड़ी सी खराब खबरें हैं ऐसा माना जा रहा है। तो देखते हैं, I T share आज हल्के फुल्के दबाव में रह सकते हैं। आज तीन लिस्टिंग होने वाली है, मुथूट माइक्रो फाइनेंस, सूरज स्टेट्स और मोतीसंस। इन तीन लिस्टिंग पर रहेगा फोकस। और लिस्टिंग को लेकर मेरी पूरी तैयारी है दीप, और तैयारी का मैंने एक जायजा अभी थोड़ी देर पहले दिया भी है।
हम्म एग्जैक्टली हम्म जी,
आ, हमारे दर्शकों को भी मैंने डाला है, ट्वीट करके रील डाली है कि आज जो लिस्टिंग होने वाली है उसमें से दो हम कवर कर रहे हैं। मोतीसंस हमारी कवरेज से बाहर है। उसकी रीज़न ये कि मैनेजमेंट से हमारा इंटरव्यू वगैरह हुआ नहीं और कंपनी के बारे में अंदाज़ा लगाना थोड़ा सा मुश्किल है।
इंटरव्यू नहीं हुआ,
लेकिन दो लिस्टिंग की तैयारी है और इन दोनों लिस्टिंग का ब्रीफ आपको विश्लेषण समझना है तो अभी आप ये रील देखकर या फिर फेसबुक ट्विटर पर देख सकते हैं, I mean x पर, और विस्तार से हम वापस इस शो में आपके लिए विश्लेषण करेंगे, तो मिस मत कीजिएगा लिस्टिंग का पूरा एक्शन।
ट्वीट भी कर, बिल्कुल। तो लिस्टिंग पर तो अनिल जी आपकी अपनी राय देंगे ही, और I P O market में भी दमदार एक्शन है, वहां पर भी अपडेट्स लेंगे। आखिरी हफ्ता है सर, इतिहास गवाह है कि ज़्यादा कुछ होता नहीं है इस आखिरी हफ्ते में। जो क्रिसमस और न्यू ईयर का पीरियड है, वॉल्यूम्स कम हो जाते हैं, ट्रेडिंग एक्टिविटी कम हो जाती है। फ्राइडे को तो ऑलरेडी हमने नरम एक्शन ही देखा। कुछ खास एक्सपेक्ट करना है सर ग्लोबल मार्केट से इस हफ्ते, या फिर वो अपने दम पर ही है?
देखिए, ग्लोबल और लोकल दोनों मार्केट्स के लिए हफ्ता क्रूशियल है, क्योंकि अगर इस हफ्ते हम पॉजिटिव रहे तो दीप लगातार नौवां हफ्ता होगा।
नवा हफ्ता होगा
मेरे ख्याल से नौ से ज़्यादा का रिकॉर्ड नहीं, एक बार का दस का है, एक बार का दस का रिकॉर्ड है, बाकी नौ हफ्ते से ज़्यादा का अब तक का ट्रैक रिकॉर्ड है नहीं।
शायद, हाँ, एक बार का दस का है, हाँ नहीं है,
सात से नौ हफ्ते में जाकर तेजी में बाजार दम तोड़ देता है। तो मेरा तो ये मानना है नौ तो हो, आगे की आगे देखेंगे।
नौ तो हो, सही बात है।
और नौ नौवे हफ्ते पॉजिटिव रहने के लिए ऐसे कोई संकेत है नहीं जिससे आपको कंफ्यूजन हो या डाउट हो कि हम नौवे हफ्ते क्यों पॉजिटिव नहीं रहेंगे। फर्क सिर्फ इतना है कि जितना आप पहले दूसरे तीसरे चौथे हफ्ते में दौड़ सकते हैं उतना नौवे हफ्ते में नहीं दौड़ सकते, ये आप और हम जानते हैं।
उतना आधा
और स्पेशली जब वॉल्यूम्स कम हो, ट्रिगर्स कम हो, खबरें कम हो, लेकिन इससे आप एक तरह से पॉजिटिव भी देख सकते हैं। कई बार क्या होता है कि जब आपके पास खबरें कम होती है तो आप उसी ट्रेंड के साथ रहते हैं जो ट्रेंड चल रहा है, है ना, जब तक कि कोई खबर आकर उस ट्रेंड को ना बदले।
करेक्ट, ट्रू,
इस वक्त ट्रेंड ग्लोबल markets का हमारा दोनों का तेजी का है और अगर कोई ऐसी खबर ना आए जो कि बुरी हो तो आप ट्रेंड के साथ रहना पसंद करेंगे, यानी कि वो तेजी की तरफ का ही है। सो मेरा मानना यह है कि बाय ऑन डिप्स का मार्केट है, रहेगा। सिंपल सी चीज़ है, छुट्टियों का माहौल है, वॉल्यूम्स कम है, लोग छुट्टी के मूड में ज़्यादा, तो इसमें एक ही चीज़ ये हो सकती है और वो ये है कि भाई आप सही लेवल पर एंट्री कर लें और थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग करते चलें। ये ये स्ट्रेटेजी इस हफ्ते के लिए रखेंगे हम। सपोर्ट लेवल पर खरीदेंगे, रेजिस्टेंस लेवल पर प्रॉफिट बुक करेंगे, रुक अगर ब्रेकआउट के सिग्नल आएंगे तो जमकर चढ़ाई करेंगे,
जमकर चढ़ाई करेंगे।
अगर ब्रेकआउट के सिग्नल आए तो। और ब्रेकआउट के सिग्नल कब आएंगे दीप?
कब आएंगे?
जब लाइफ टाइम हाई को पार करके बाजार ऊपर निकले।
Got it,
Nifty इक्कीस छह सौ के ऊपर ब्रेकआउट देगा इंट्राडे में, क्लोजिंग बेसिस पे इक्कीस चार सौ पचास के ऊपर देगा। बैंक निफ्टी अड़तालीस हज़ार दो सौ पच्चीस के ऊपर आपको ब्रेकआउट देगा। इंट्राडे अड़तालीस दो सौ पच्चीस, क्लोजिंग अड़तालीस एक सौ पचास, ज़्यादा फर्क नहीं है।
right sir,
तो मेरे ख्याल से बैंक निफ्टी ने शुक्रवार को ट्राई तो की थी कि हम एक ब्रेकआउट देने की कोशिश कर, अड़तालीस हज़ार पचहत्तर तक हम पहुंचे भी, यानी कि आप ये देखिए कि लाइफ हाई से सिर्फ डेढ़ सौ पॉइंट ही दूर रहे। सो एक्चुअली पहले बैंक निफ्टी दे सकता था ब्रेकआउट, लेकिन बैंक बैंक निफ्टी वहां से शुक्रवार को फिसल गया। तो अब आज देखते हैं bank Nifty make और ब्रेक ट्रेडिंग सेशन आज बैंक निफ्टी के लिए। अगर बैंक निफ्टी आज वापस से परफॉर्मेंस में आ जाता है तब तो निफ्टी को भी बचाएगा और खुद को भी बचाएगा।
correct sir,
सो आज जिम्मेदारी बैंक निफ्टी पर ज़्यादा है, आज ज़्यादा है।
आज ज़्यादा बनती है
आ, उसकी वजह है कि एक थोड़ा पहले ही कमज़ोर हो चुके हैं, दूसरा put call ratio bank Nifty का पॉइंट एट एट पर आ चुका है लोअर साइड पे, और तीसरा निफ्टी में जब भी आ, कहीं कोई एक आध सेक्टर का मामला ढीला हो जिसमें कि आज I T का हो सकता है, तो उसे बचाने के लिए कोई और दूसरा आपको चाहिए।
जी,
सो बैंक्स को आज परफॉर्म करना बहुत ज़रूरी है। बैंक्स के लिए मेक और ब्रेक है, भले आप लाइफ हाई पर ना पहुंचे, अगर अड़तालीस हज़ार अड़तालीस हज़ार एक सौ पचास की रेंज में भी बैंक निफ्टी धीरे धीरे आज और कल में पहुंच जाता है तो ये बाजार के लिए काफ़ी अच्छा होगा।
ज़रूरी है ना,
और अगर इसके विपरीत बैंक निफ्टी सैंतालीस हज़ार सैंतालीस हज़ार दो सौ के रेंज में जाने की कोशिश करता है तो निफ्टी के लिए भी फिर वही इक्कीस चार सौ चार सौ पचास को पार करना मुश्किल होगा। सो मेरे ख्याल से आज फोकस आपको बैंक निफ्टी पर करना चाहिए, ये आज क्लियर कट है। बाकी I T sector पर भी हम विस्तार से बात करेंगे क्यों ढीला रह सकता है, बाकी और कौन से सेक्टर्स बचाने के लिए आ सकते हैं, लेकिन ये ओवरऑल सेटअप है बाजार का।
समझ गया सर, ये ओवरऑल सेटअप आ गया बाजार का।
जी
मैं इनफैक्ट I T banks के बारे में आपसे भी पूछना था, क्योंकि बैंक्स का सहारा नहीं था फ्राइडे को, I T का दमदार सहारा था। आज <laughs> दो खराब खबरें I T के लिए, तो वहां पर क्या होगा? और अगर बैंक्स भी सहारा नहीं दे रहे हैं तो बाजार के लिए क्या मायने हैं, और अगर I T सुस्त हो रहा है और बैंक सपोर्ट देते हैं तो फिर क्या रहेगा? दोनों तरफ से कैसा व्यू बनता है सर?
दीप, देखिए I T के लिए एक इन्फोसिस साढ़े बारह हज़ार करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट है जो कैंसिल हुआ है, हल्का नेगेटिव, मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा नेगेटिव, ऐसा नहीं कोई किसी को अगर ये लग रहा हो कि इसके दम पर इन्फोसिस चार पाँच परसेंट घट जाएगा तो आपका सोचना गलत है, क्योंकि जब ये कॉन्ट्रैक्ट मिला था तब भी मुश्किल से डेढ़ दो ढाई परसेंट ही चला तो ऐसा।
हल्का नेगेटिव, करेक्ट, दस साल का वो बड़ा वाला है।
हाँ, दस साल का कॉन्ट्रैक्टर लंबा कॉन्ट्रैक्ट है, साढ़े बारह हज़ार, ऐसा नहीं कि एक ही साल और एक ही में अगले साल के लिए साढ़े बारह हज़ार करोड़ का रेवेन्यू कम हो गया, वैसा कुछ नहीं।
हाँ लंबा कॉन्ट्रैक्ट,
तो बहुत नेगेटिव है, लेकिन मेरे ख्याल से डेढ़ दो परसेंट तक घट जाए तो बहुत हो गया।
करेक्ट सर।
मतलब जो शुक्रवार को बढ़ा उतना घट जाए उतना काफ़ी है, इससे बियॉन्ड नहीं है। दूसरा है कि एक वो भी चर्चाएं चल रही थी कि विप्रो में नए सी ई ओ आपको मिलने वाले हैं, संजय जलोना साहब L T I M से आ रहे हैं, हाँ एक्स एल टी I am से वो हैं, लेकिन उसका खबर खंडन किया है विप्रो ने।
L T X L T I वाले, हाँ
आ, मुझे नहीं लगता कि वो बहुत ज़्यादा समस्या की बात है। हाँ, साढ़े छः परसेंट विप्रो शायद भागा, I don't know शुक्रवार को किस वजह से भागा था, अगर इसी वजह से भागा है तो आज घट सकता है, लेकिन घटेगा तो मैं खरीदने की राय दूंगा बजाय शॉर्ट करने के। तो आज मेरा दोनों ही I T पे, इन्फी और विप्रो में शॉर्ट करने के बजाय निचले स्तर पर खरीदारी की राय है। और आपको याद है नवरत्न एस I P के वक्त से पहला सेक्टर हमारा I T था जिस पर हमने खरीदारी की राय दी है, और तब से लेकर देख लीजिए अब भी I T और अब भी I T पर बाय ऑन डिप्स है।
यस,
तो I T में एक ही फॉर्मूला बना लीजिए और एक फंडा बना लीजिए, खराब खबर आने पर चाहे वो I T sector के लिए खराब आए चाहे स्टॉक के लिए आए, स्टॉक स्पेसिफिक देख के खरीदने का मौका। तो आज इन्फोसिस और विप्रो दोनों अगर अच्छा गिरे तो लेना है, लेना है हंड्रेड परसेंट, बेचना नहीं है, लेना है, लेना है।
तो लेना है, अच्छा मौका है, हाँ ओके,
अब जिसने बी टी एस टी के तौर पर साढ़े छः परसेंट विप्रो ऊपर है, कोई बी टी एस टी करके जाता वो तो आपकी एक अलग चीज़ है कि आपको साढ़े तीन लेना है सवा नौ बेचना है, उसका तो कोई इलाज नहीं है। बट इन जनरल अगर आप पोजिशनल ट्रेडर हैं, इन्वेस्टर हैं, तो अगर विप्रो आज एक अच्छी गिरावट दिखा दे आप लीजिए, इन्फी एक अच्छी गिरावट दिखा दे लीजिए, सिंपल है, कंफ्यूज मत होइए। तो छोटी मोटी खबरें जो आएगी उसमें इन्वेस्टर्स को बिल्कुल डरना घबराना और हड़बड़ाना नहीं है, आपको नीचे में लेना ही है।
लेना,
क्लियर थॉट रखिए, मुझे I T खरीदना ही है। जब आपके एक बार थॉट प्रोसेस क्लियर हो गई कि मुझे I T लेना ही है, तो फिर आपको दो ही चीजें करनी है, पहला लेना क्या है और दूसरा कब लेना है, है ना। डायरेक्शन क्लियर है, लेना है, क्या लेना है, I T. अब I T में कौन सा स्टॉक और किस पर, जहां खराब खबर आ रही है और जहां अच्छा कट मिल गया,
तो एक तरह से तो बाजार को अच्छा ही लगेगा अगर थोड़ा गैप डाउन मिल गया तो I T में अच्छा लगेगा।
मेरे को तो अच्छा लगेगा, बाकी को लगे ना लगे मुझे अच्छा लगेगा, हाँ, मुझे अच्छा लगेगा।
अच्छा
सो बहुत क्लियर है तो हाँ, सो पैनिक में मत भेज दीजिए कि अरे ये क्या हो गया, मैं तो बेचूंगा, बारह हज़ार करोड़ का ऑर्डर नहीं आ रहा, लो मैं तो फालतू में क्या ये सोच के लिया था क्या बारह हज़ार करोड़ का?
बहुत
जब लिया था तो ये नहीं सोचा था, जब लिया विप्रो तब ये सोचा था कि जलोना साहब आएंगे, नहीं ना।
तब तो नहीं सोचा था,
फिर क्या है, ये तो सब चलता रहता है, पार्ट ऑफ लाइफ है, रोज आएंगे। अगर आप तो ये सोचो चार पाँच परसेंट नीचे मिल जाए तो कहना क्या।
तो क्या है ना क्या
और इसलिए स्टॉक ऑफ the day बड़े ऑब्वियस थे दोनों, लेकिन मैं नहीं दे रहा, दोनों ही नहीं दे रहा, दोनों से हटके दूंगा।
इन्फी विप्रो नहीं है, दोनों नहीं दे। अच्छा
हाँ, क्योंकि दूंगा तो क्या शॉर्ट कॉल दूंगा, लेने का दूं, अगर समझो दूं कॉल तो लेने में कहाँ आके रुकेगा वो देखना पड़ेगा।
राइट सर,
तो फिर इससे बढ़िया है कमेंट्री पे जाइए, लोअर लेवल पे खरीदने का मौका ढूंढेंगे, बात खत्म।
डन सर, ठीक है। वैसे बाकी सेक्टर्स का अच्छा पार्टिसिपेशन, मेटल्स बढ़ रहे हैं अच्छे,
मेटल चल सकते हैं, मेटल्स में मजबूत हैं और सरकारी मेटल कंपनियां, माइनिंग कंपनियां, ये सब अच्छे दिख रहे हैं। नेल्को, इंडाल, नेल्को, Hindustan copper, N M D C, Tata steel, Hindalco सब मजबूत दिख रहे हैं।
आप सुबह बोल भी रहे थे मेटल्स के बारे में।
मेटल से मेटल बचाएगा। बैंक्स अगर बचाने आ गए तो कहना ही क्या। और स्पेशली बैंक्स में H D F C bank जिस तरह की स्ट्रेंथ दिखा रहा है दीप, ऐसा लग रहा है कि बैंक निफ्टी को ज़्यादा खराब होने नहीं देगा।
थोड़ा भले कमजोर हुआ है, लेकिन पहली बार H D F C bank ने थोड़ी ताकत दिखाने की कोशिश की है। अब तक वो साइज के हिसाब से ही लीडर है और H D F C bank को भी तो ये लगता है ना कि मैं लीडर बनाऊं तो वैसे नहीं बना जैसा आई सी आई सी आई बैंक बनाए ऑर्गेनिक होके, मेरे पास एच डी एफ सी आ गई इसलिए बनाऊं, तो वो अंदर से लीडरशिप वाली फीलिंग भी तो आनी चाहिए, खाली नंबर से लीडर बन गई वैसा है।
जी। Correct sir,
पहली बार H D F C bank को थोड़ी अंदर से फीलिंग आ रही है कि मैं लीडर हूँ, मैं बैंक निफ्टी को हिला हिला डुला सकता हूँ, है ना।
हाँ। मुझे करना है,
ये पहली बार आई, अदरवाइज तो आई सी आई सी आई बैंक को ही लीडर मान के चलते हैं।
Correct,
So I think H D F C bank make और ब्रेक है और H D F C bank भी बाय ऑन डिप्स है। अगर H D F C bank कल पंद्रह रुपये घटाए, I mean शुक्रवार को, आज अगर H D F C bank फिर से आपको थोड़ा अच्छा एंट्री पॉइंट मिला है। सो कुछ कुछ शेयरों में और कुछ कुछ सेक्टर्स में आप व्यू क्लियर कर लीजिए। H D F C bank बेचना नहीं है, बाय ऑन डिप्स है, बाय ऑन, जिनको बढ़िया सेफ्टी लार्ज कैप एकदम जिनको चाहिए, हर तरह के लोग हैं, है ना।
बाय ऑन डिप्स है,
किसी को तो सबसे खराब वाला बैंक चाहिए जो दिन में पाँच परसेंट बढ़ जाए, किसी को ऐसा बैंक चाहिए जो महीने में भी पाँच परसेंट, दो महीने में भी, तीन महीने में बढ़े पाँच परसेंट तो कोई दिक्कत नहीं, बोले मेरे को पूरे साल भर में पाँच परसेंट भी आ जाता है, मैं तीन महीने में ही, दो महीने महीने में भी अगर H D F C bank आपका पाँच परसेंट बढ़ जाएगा तो कहना क्या। So I think H D F C bank अब धीरे धीरे उस कैटेगरी में आ रहा है जहां आपको गिरावट में खरीदना है और वो बहुत क्लियर कट है।
Got it. चलिए, तो ये आपके लिए कुछ इंटरेस्टिंग बातें और रोटेशन बाजार में चलता रहेगा, उसकी परेशानी मत करिए। बताएं सर कुछ खास बातें आज के लिए।
आ, खास बातों में एक ग्लोबल में बात करना थोड़ा सा रह गया, हल्का सा टच करके निकला हूँ, लेकिन ग्लोबल में एक दो चीज़ें डीप बात करनी है, वो ये कि पहली चीज़ वैसे सुस्ती का माहौल है, आ, लेकिन आज तो फुल फ्लेज ट्रेडिंग सेशन होगा अमेरिका में, जो हमारे लिए दो तीन संकेत इंपॉर्टेंट है। एक कच्चा तेल अस्सी के नीचे है, अस्सी के आसपास है, तो अस्सी के ऊपर निकलकर भाग नहीं रहा, ठीक है, कंफर्टेबल है।
जी
डॉलर इंडेक्स और कमाया जुलाई के बाद के निचले स्तरों पर आता दिख रहा है, एक सौ एक की तरफ तेजी से बढ़ रहा है और ये आपके लिए तेजी बढ़ाने का काम कर रहा है, ये बढ़िया है।
बहुत बढ़िया, बिल्कुल।
बॉन्ड यील्ड्स ये भी आपके ठंडे ही पड़े हुए हैं, चार परसेंट के नीचे हैं, लगातार हैं, तीन अट्ठासी पे हैं। सो I think America से संकेत ठीक है, कोई खास कमजोरी या मंदी के तेजी के नहीं है, तो मिले जुले से संकेत आप लेकर चलिए। बाकी आज की स्ट्रेटेजी में ग्लोबल लोकल दोनों ही संकेत आपके मिले जुले हैं, जैसे कि ग्लोबल अभी हमने बात करी थी, लोकल भी आपके मिले जुले मैं आगे बता दूंगा। घरेलू फंड्स ने अच्छी खरीदारी की है शुक्रवार के सेशन में, आप नंबर देखेंगे आपकी तबीयत खुश हो जाएगी।
बिल्कुल।
करीबन करीबन इक्कीस सौ बाईस सौ करोड़ की खरीदारी घरेलू फंड्स की हुई है। एफ I S के भी स्टॉक फ्यूचर्स में दमदार खरीदारी। और दीप इस पॉइंट को मैं यहीं पर डिस्कस करना चाहता हूं क्योंकि आज मैंने एफ I S और डी I S दोनों के संकेत पॉजिटिव रखे हैं और लोगों को सरप्राइज होगा अरे ऐसा मैंने क्यों किया, जबकि अट्ठाईस सौ करोड़ की तो एफ I S की तरफ से कैश मार्केट में खरीदारी है जो बड़ी है, छोटी नहीं है, राइट, बिल्कुल है बड़ी।
पॉजिटिव लिखे हैं,
अब इस खरीदारी में बिकवाली में, माफ कीजिए खरीदारी बिकवाली अट्ठाईस सौ करोड़ की। अब इस बिकवाली में दो चीजें, पहला सोलह सौ करोड़ का एफ I S ने बेचा है एक लोट I F L का, ठीक है, वो निकाल दीजिए तो कितना बचा है आपका करीबन सॉरी बारह सौ करोड़ का बेचा है तो वो निकाल देते तो नेट नेट एफ I S की कैश मार्केट में सोलह सौ करोड़ की बिकवाली है, लोट को हटाकर सोलह सौ करोड़ बेचा।
सोलह सौ करोड़ की,
सामने स्टॉक फ्यूचर्स कितना खरीदा है, भर भर के झोली भर के छह हजार दो सौ करोड़ से ज्यादा का।
भर भर छह हजार
है, और इंडेक्स बेचा कितना, सिर्फ दो सौ पच्चीस का, ज़्यादा नहीं।
बड़ा
सो छह हज़ार दो सौ करोड़ के सामने सोलह सौ करोड़ की बिकवाली, इससे आप अंदाजा लगाइए। इसलिए मैंने स्टॉक स्पेसिफिक ये दोनों को मिलाकर एफ I S के लिए आज पॉजिटिव रखा है। और लोकल फंड्स ने इक्कीस सौ सड़सठ करोड़ की खरीदारी की, वो भी अच्छा है। तो आज सबसे बड़ा ट्रिगर भारतीय बाजारों को अगर ऊपर जाना है तो लोकल और एफ I S दोनों की खरीदारी करना हमारे लिए सबसे पॉजिटिव है।
खरीदारी करना,
न अमेरिका है, न डाउ फ्यूचर्स है, न gift nifty है, ये सब तो बाई प्रोडक्ट्स हैं। मेन चीज जो है वो एफ I S के नंबर्स जो है, स्टॉक फ्यूचर्स की दमदार खरीदारी की, और वो भी तब जबकि शुक्रवार को ऐसा नहीं कि आप बहुत ज़्यादा भागे हो। निफ्टी सौ पॉइंट ऊपर था, बैंक निफ्टी तो ढाई सौ तीन सौ पॉइंट नीचे, साढ़े तीन सौ पॉइंट नीचे था।
बिल्कुल
सो I think उस हिसाब से नंबर्स बढ़िया। तीसरी लाइन, निफ्टी मजबूत है, बैंक निफ्टी के लिए आज मेक और ब्रेक का दिन है, हम बात कर ही चुके हैं। तो भाई आज आपको देखना है, मजबूत होना है तो आज ही हो जाइए, आज से बढ़िया दिन मिलेगा नहीं। I T sector हल्का कमजोर रह सकता है, जिसका जिक्र हम कर ही चुके हैं। छुट्टियों के माहौल में आपको दोनों तरफ ट्रेडिंग के मौके मिलेंगे और इस ट्रेडिंग के मौके में जो सपोर्ट रेंज है वो समझ लीजिए इक्कीस हज़ार इक्कीस हज़ार दो सौ, ये सपोर्ट का काम करेगा। इस रेंज में आते टुकड़ों में खरीदारी होगी। इक्कीस चार सौ पचास, इक्कीस छः सौ यहाँ आते आपको प्रॉफिट बुकिंग भी आती दिखेगी। तो इस रेंज को आपको ट्रेड करना है कि जैसे आप इक्कीस चार सौ पचास, इक्कीस छः सौ की रेंज में आए, वहाँ पर ये समझना शुरू करके मुझे थोड़ा प्रॉफिट बुक करके वापस इंतजार करना है। इक्कीस दो सौ, इक्कीस हज़ार की रेंज, ये मैं पूरे हफ्ते के लिए बता रहा हूँ।
ट्रू,
अगर इक्कीस हज़ार के नीचे जाकर ट्रेड करेंगे, यानी पिछले हफ्ते का नौ बीस नौ सौ पचहत्तर है, तो पिछले हफ्ते का लो तोड़ेंगे तो हम कमज़ोर होना शुरू करेंगे। पिछले हफ्ते का है इक्कीस छः सौ के आसपास, इक्कीस पाँच सौ तिरानवे लाइफ I है, इक्कीस छः सौ के पार निकलेंगे तो हम और मजबूत हो जाएंगे। तो इस छः सौ पॉइंट की जो रेंज है इसमें आपको टाइम पास करना है और उसको भी आप शॉर्ट करें, इक्कीस दो सौ, इक्कीस चार सौ पचास ये निकल कर आ जाती है, ये आपकी छोटी रेंज है। तो इस हिसाब से आप स्ट्रेटेजी बना लीजिए। एक तरफा तेजी न सोचना है, न एक तरफा मंदी सोचना है, इसलिए न ज़्यादा डरना है, डरना तो है ही नहीं, डरने तो मैं दूंगा नहीं, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंट होना आपके हाथ में, वो भी मत होना।
राइट,
हाँ, मैं दोनों तरफ होने में सब हो जाएगा, पचास हज़ार भी हो जाएगा बैंक निफ्टी, बाईस हज़ार भी निफ्टी हो जाएगा, आपको पता, मुझे पता, सबको पता है, कोई इसमें बड़ी बात नहीं।
correct sir, होना है
लेकिन कब और कैसे, तो अगर आपका व्यू एक साल का है, छः महीने का, तीन महीने का, तब तो आप अलग बात है, फिर तो रोज रोज देखो ही मत, सुनो ही मत।
कब, Correct sir,
लेकिन ये डेली वाला जो मामला है आजकल का वाला है, तो उसके लिए आपको ट्रेडिंग रेंज को सब करना है। रहा सवाल एक्शन का, आपको फोकस स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन पे करना है, कैश मार्केट के स्टॉक्स पर करना है, मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों पर करना है, वहाँ मौके मिलेंगे और अच्छे मिलेंगे, वहाँ फोकस करिए।
वहाँ मौका
Index range bound, stock specific तेजी, यह आज की और इस हफ्ते की थी।
गॉट, ठीक है सर। स्टॉक्स पे ज़्यादा फोकस है, इंडेक्स भी ठीक है आपको दिख रहा है, और सारा आज के तो ज़्यादातर संकेत या तो पॉजिटिव या न्यूट्रल टेरिटरी में दिख रहे हैं, वहाँ से भी पॉजिटिविटी है, एक भी नहीं है।
नेगेटिव एक भी नहीं है, ग्लोबल एफ एन ओ neutral है और बाकी चारों के चारों संकेत आज के लिए पॉजिटिव। अब आइए सपोर्ट, इक्कीस दो सौ पचास, इक्कीस तीन सौ पहला सपोर्ट जोन है, इसके ठीक नीचे इक्कीस हज़ार एक सौ पचास, इक्कीस हज़ार दो सौ पच्चीस परफेक्ट स्ट्रॉन्ग बाय जोन, जहां पर आए तो आपको सारे शॉर्ट काट के लॉन्ग पोजीशन भी आगे के लिए बनानी है।
ओके, अब आइए ऊपर के लेवल इक्कीस हज़ार चार सौ, इक्कीस हज़ार चार सौ पचास, ये आपके लिए ऊपरी रेंज है और पार करके निकले तो इक्कीस चार सौ पचहत्तर, इक्कीस पाँच सौ पचहत्तर वो रेंज है दीप, जहाँ पर आपको आराम से प्रॉफिट बुकिंग करके बैठ जाना है शांति से। क्लियर है? बैंक निफ्टी सैंतालीस हज़ार दो सौ, सैंतालीस हज़ार चार सौ आपका पहला सपोर्ट जोन है। पच्चीस पॉइंट का एडजस्टमेंट आप बैंक निफ्टी में कर लें, पच्चीस एक पॉइंट ऊपर नीचे आप अपने हिसाब से देख लें। मैंने राउंड फिगर में दिया है। छियालीस नौ सौ सैंतालीस एक सौ स्ट्रॉन्ग बाय जोन है, यहाँ पर शॉर्ट काट के लॉन्ग भी बनानी है। ऊपर की तरफ सैंतालीस सात सौ पच्चीस, सैंतालीस आठ सौ पचास हल्की फुल्की रुकावट की रेंज पार करके निकले तो सैंतालीस नौ सौ पचास, अड़तालीस हज़ार पचहत्तर वो रेंज है जहाँ पर आपको लॉन्ग पोजिशन में प्रॉफिट भी बुक करना चाहें और एग्रेसिव ट्रेडर है तो शॉर्ट भी कर सकते हैं, subject to stop loss life high अड़तालीस हज़ार दो सौ उन्नीस।
गॉट it sir, ठीक है। एफ I S की पोजीशनिंग, पुट कॉल रेशियो क्या सर?
बाकी सब कंफर्टेबल है कोई।
कोई नहीं,
हाँ, बैंक निफ्टी का पुट कॉल रेशियो अच्छा हल्का हो चुका है, पॉइंट एट एट बढ़िया है।
हल्का हो गया।
स्टॉप लॉस इंट्राडे में निफ्टी में शुक्रवार का लो है इक्कीस हज़ार दो सौ बत्तीस, उसके ठीक नीचे इक्कीस दो सौ पच्चीस का रखें, क्लोजिंग इक्कीस एक सौ पचास का स्टॉप लॉस है और इसके साथ कोई किसी तरह की छेड़छाड़ नहीं करेगा। बैंक निफ्टी सैंतालीस दो सौ और सैंतालीस हज़ार सैंतालीस, जिसको छोटा रखना है स्टॉप लॉस बैंक निफ्टी में सैंतालीस हज़ार चार सौ का भी रख सकता है शुक्रवार का लो का, लेकिन मेरा मानना है सैंतालीस दो सौ और सैंतालीस हज़ार का आप स्टॉप लॉस रखें क्लोजिंग बेसिस पे। अगर आप शॉर्ट हैं तो आपके लिए स्टॉप लॉस निफ्टी पर है इक्कीस पाँच सौ का इंट्राडे का और क्लोजिंग इक्कीस चार सौ पचास का है। इसके ऊपर अगर बंद होता है तो लाइफ हाई नया क्लोजिंग मिलेगा इक्कीस चार सौ छप्पन है प्रिसाइजली, बस लाइफ हाई के ऊपर बंद हो तो शॉर्ट काट लीजिए। बैंक निफ्टी इंट्राडे अड़तालीस हज़ार एक सौ है और क्लोजिंग अड़तालीस हज़ार के ऊपर है और चाहे तो अड़तालीस एक सौ पचास भी क्लोजिंग बेसिस पे आप स्टॉप लॉस रख सकते हैं। ये आपके लिए शॉर्ट साइड के स्टॉप लॉस।
ओके, ये है आपके लिए कुछ बड़े लेवल्स। नई पोजीशंस पर क्या है?
खरीदना है निफ्टी और खरीदने के लिए बेस्ट रेंज है दीप इक्कीस दो सौ पैंतीस से इक्कीस तीन सौ, इक्कीस तीन सौ पे पे थोड़ा ले लिया, इक्कीस दो सौ पचास, दो सौ पैंतीस पे थोड़ा और ले लिया, दो टुकड़ों में लीजिए। स्टॉप लॉस लगाइए इक्कीस हज़ार एक सौ पचहत्तर का, टारगेट बनेगा आपका इक्कीस हज़ार तीन सौ पैंतीस, तीन सौ पैंसठ दो छोटे टारगेट है, तीन सौ नब्बे, चार सौ पंद्रह दो मीडियम टारगेट है, चार सौ पचास और चार सौ अस्सी के फाइनल टारगेट। और आपको लग रहा होगा ये टारगेट आज आड़े टेढ़े आए हैं, एकदम राउंड फिगर में नहीं आए, तो वीकेंड था, तीन दिन की छुट्टी थी, काम करने का समय काफ़ी मिला।
सारे लेवल से निकल कर आए वहाँ से
हाँ, और एकदम मूड माहौल भी फ्रेश था, रिलैक्स था, तो अच्छे से एकदम पॉइंट टू पॉइंट निकले। जो लोग बेचना चाहते हैं निफ्टी ज़रूर शौक फरमाएं, बेचिए। अब कहाँ बेचना है, ये एक तो शुक्रवार का है इक्कीस तीन सौ नब्बे है, वहाँ बेचे या थोड़ा रुके, मुझे लगता है थोड़ा सा रुक के बेचेंगे ज़्यादा बढ़िया है। इक्कीस चार सौ के ऊपर से ही बेचना शुरू करना चाहिए। चार सौ पंद्रह पहला लेवल हो सकता है, सबसे बढ़िया रेंज जहाँ बेचना चाहिए वो चार सौ पचास से, अगर एक ही जगह बेचना है तो इक्कीस चार सौ पचास है, इक्कीस चार सौ पचास इक्कीस पाँच सौ की रेंज में बेचिए। इक्कीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस का छोटा स्टॉप लॉस है और जिसको बड़ा रखना है इक्कीस छह सौ का भी रख सकता है, आपकी इच्छा पर है। मैंने पाँच सौ पच्चीस जानबूझ के छोटा दिया है, वहाँ पर स्टॉप लॉस रखिए। बेचने के बाद आपको टारगेट जो रखने इक्कीस हज़ार तीन सौ पैंसठ, तीन सौ पैंतीस दो छोटे टारगेट हैं, तीन सौ, दो सौ साठ और दो सौ पैंतीस तक के बड़े टारगेट, बस इतने ही। ऐसे नहीं कि टारगेट भी बहुत लंबे चौड़े ज़्यादा नीचे और ऊपर के नीचे के दोनों के टारगेट मैंने लिमिट में ही रखे हैं।
सिंपल है।
ठीक है सर, गॉट it. ये है बैंक निफ्टी पर आते हैं सर।
बैंक निफ्टी सैंतालीस हजार सैंतालीस हजार दो सौ यहाँ पर खरीदारी करने की राय है। छियालीस हजार नौ सौ का आपका स्टॉप लॉस होगा। वैसे तो छियालीस नौ सौ तक बाय रेंज है, लेकिन मेरे ख्याल से सैंतालीस हज़ार सैंतालीस हज़ार दो सौ दो टुकड़ों में यहाँ ले सकते हैं। छियालीस नौ सौ के थोड़ा सा नीचे स्टॉप लॉस रखें। सैंतालीस चार सौ पाँच सौ दो छोटे टारगेट हैं। छः सौ पचास सात सौ पच्चीस दो मीडियम टारगेट है। आठ सौ पचास और सैंतालीस नौ सौ पच्चीस तक के फाइनल टारगेट। ये करनी है आपको खरीदारी।
ठीक है,
जो लोग बेचना चाहते हैं जरूर शौक फरमाएं बेचने का, और जितना आप अड़तालीस हज़ार के नज़दीक बेच पाएँ बहुत बढ़िया। मूड कहाँ से बनाना है, ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है, जहाँ से आपको बेचने का मूड बनाना है वो है सैंतालीस आठ सौ पचास। दो तीन टुकड़ों में बेचना पड़ेगा आपको, सैंतालीस आठ सौ पचास, सैंतालीस नौ सौ पच्चीस और अड़तालीस हज़ार पचहत्तर। ये। और अगर जिन आपको दो टुकड़ों में बेचना है तो एक लोअर रेंज पे एक हायर रेंज पे, चाहे तो मीडियम में आप अड़तालीस हज़ार के आसपास भी बेच सकते हैं। तो दो तीन टुकड़ों में आपको तीन टुकड़ों में मिनिमम बेचना है। स्टॉप लॉस लाइफ हाई के ऊपर होगा और वो है अड़तालीस हज़ार दो सौ पच्चीस। टारगेट जो बनेंगे दीप वो सैंतालीस सात सौ पच्चीस, छः सौ पचास दो छोटे टारगेट हैं। पाँच सौ पच्चीस, चार सौ पच्चीस दो मीडियम टारगेट है। सैंतालीस तीन सौ पचास और सैंतालीस दो सौ तक के बड़े टारगेट के लिए करनी है बिकवाली।
ओके, ये है आपके लिए सारे लेवल्स आज के। अच्छे लेवल्स निकल कर आ रहे हैं, मौका मिलेगा बस फॉलो करिए अपने लेवल्स। कोई इंपॉर्टेंट लेवल सर वायदा कारोबार के?
वायदा कारोबार में लेवल दीप देखिए, वैसे तो डेटा कम है, आप बंद हुए इक्कीस तीन सौ पचास पे, नीचे का लेवल बहुत ज़्यादा डेटा है नहीं, ऊपर का एक क्लियर कट दिख रहा है वो है इक्कीस पाँच सौ। इक्कीस पाँच सौ को पार करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आएगी। सतहत्तर लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट हायर साइड पर वहां पर है बस, बाकी ठीक है। बैंक निफ्टी के लिए अड़तालीस हज़ार पार करने में थोड़ी मुश्किल होगी, अट्ठाईस लाख शेयर वहां पर है। सो दोनों में निफ्टी और बैंक निफ्टी में कॉल राइटर्स कहाँ खड़ा है दबाकर वो पता है, पुट में एक्शन कम है, आज से बढ़ेगा।
ठीक है सर, गॉट it. आइए, जैसा अनिल जी ने कहा बाजार पर लेवल्स तो आप फॉलो करिए, इंडेक्स स्ट्रैटेजी, बट स्टॉक्स पर ज्यादा करना है फोकस। आज double bonanza stock of the day अभी भी देंगे, नौ बजे भी देंगे अनिल जी। पहले इस समय का स्टॉक ऑफ the day जान लेते हैं।
आर बी एल बैंक, इसके फ्यूचर्स में खरीदारी करने के लिए आए और जो लेवल्स मैं दे रहा हूँ इसी महीने के फ्यूचर्स के दौरान दीप इस स्टॉक को बाय कॉल देने के लिए मैं काफ़ी दिनों से इंतजार कर रहा था, लेकिन ये बैन से बाहर ही नहीं आ रहा था।
बैन से बाहर नहीं आ रहा था।
तो फाइनली अब आज बैन से बाहर आया है। दो सौ अड़सठ का स्टॉप लॉस लगाकर खरीदना है। दो सौ उनासी, दो सौ बयासी, दो सौ पचासी, two seventy nine, two eighty two, two eighty five तक के बड़े टारगेट के लिए करनी है खरीदारी। और क्यों खरीदना है उसके दो कारण है। एक जैसा मैंने बताया एफ एन ओ बैन से बाहर आ चुका है, लेकिन दूसरा कारण जो है बड़ा कारण वो है कि आर बी आई के नॉमिनी डायरेक्टर थे, आर बी आई ने इनके बोर्ड पर एक डायरेक्टर नॉमिनी किया था योगेश दयाल साहब आ, उनका कार्यकाल हो गया खत्म।
जी,
चलो कार्यकाल तो हर डायरेक्टर का खत्म होता है, तो इसमें बड़ी बात क्या है? बड़ी बात यह है कि एक तो वो नॉमिनी डायरेक्टर आर बी आई के थे, आर बी आई ने बैंक का कामकाज देखने के लिए अपना आदमी बिठाया, ठीक है, और उसको एक्सटेंशन नहीं किया।
एग्जैक्टली, सुपरविजन के लिए लगाया था। एग्जैक्टली,
इसका मतलब कहीं ना कहीं आर बी आई के बैक ऑफ the mind ये कि भाई सब ठीक है, अब जो हमने जिस वजह से रखा था योगेश दयाल साहब को, उन्होंने देख लिया कर लिया, अब जरूरत नहीं है, कॉन्फिडेंस दिखता है।
कॉन्फिडेंस दिखा,
तो ये ये बड़ी चीज़ है जो इनडायरेक्ट इसका मतलब ये है।
गॉड,
और ऊपर से बैन से बाहर भी आ गया है, तो मतलब क्या कहना है, हाँ दोनों एक साथ, very nice, enjoy, have fun.
दोनों खबरें एक साथ आ गई, मतलब दोनों Triggers एक साथ हैं।
और उसके बाद दो स्टॉक ऑफ the day और आपके लिए है जो मैं आपको नौ बजे मैं हाँ हाँ चाहे तो एक काम करता हूँ, एक और अभी दे देता हूँ, हाँ नौ बजे फिर एक और दे दूंगा।
नौ बजे लेंगे आपसे, बिल्कुल। अच्छा,
तो आज अभी टाइम है हमारे पास आठ छब्बीस हुआ है, तो एक काम करिए, यू पी एल इसके फ्यूचर्स में खरीदारी करने की राय है।
हम्म,
पहले लेवल्स में आपको दे देता हूँ, यू पी एल में भी खबरें अच्छी आ रही है। पाँच सौ अठहत्तर ये आपका स्टॉप लॉस लेवल होना चाहिए, फ्यूचर्स के लेवल ये मैं दे रहा हूँ। टारगेट पाँच सौ नब्बे, पाँच सौ चौरानवे और पाँच सौ निन्यानवे के लेकर चलें। आ, इनके बोर्ड ने चार हज़ार दो सौ करोड़ के भारी भरकम राइट्स इशू को मंजूरी दी है। अब इसे नेगेटिव साइड पर देखें तो आपको लगेगा कि बड़ा इक्विटी डाइल्यूशन हो रहा है, लेकिन बड़ा फंड रेजिंग प्लान आ रहा है। और सबसे बड़ी बात क्या है दीप, ये स्टॉक है बड़ा ठंडा, one of the worst performer इस पूरी तेजी में आप कह सकते हैं ठंडा। उसके ऊपर से इसके निफ्टी से बाहर निकलने के भी पूरे संकेत आ रहे हैं, लेकिन आमतौर पर ऐसा देखा गया है कि निफ्टी से बाहर निकलने के बाद स्टॉक की रंगत थोड़ी बदलती है, अच्छा होता दिखा।
कुछ भी नहीं किया। Yes,
सो I think थोड़ी बहुत खरीदारी हो सकती है, थोड़ा हाई रिस्क कॉल है, लेकिन एक बार स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ पाँच सौ अठहत्तर का लगाकर आप यू पी एल में खरीदारी कर सकते हैं। और एक स्टॉक आपके लिए नौ बजे आएगा कैश मार्केट का, जहाँ पर स्टॉक ऑफ the day में और दूंगा। और अभी दो इसलिए दे दिए क्योंकि फिर वापस नौ बजे मुझे I P O listing पर भी बात करनी है। सूरज, मुथूट माइक्रो फाइनेंस, इन दोनों I P O का विश्लेषण आपके लिए तैयार।
ओके, तो बिल्कुल लिस्टिंग की बात करनी है, स्टॉक ऑफ the day भी आएगा, काफी सारी चीजें और भी हैं जो रेडार पर रहेंगी। आइए, हाँ बताइए।
और एक चीज़ और है जो ग्यारह बजे समीर अरोरा साहब से करेंगे हम मुलाकात, और हमारी विशेष सीरीज जो साल दो हज़ार चौबीस की प्लानिंग को लेकर है, दो हज़ार चौबीस तेजी की गारंटी, इस खास सीरीज में आज हम मुलाकात करेंगे अगले साल के आउटलुक के लिए बाजार के दिग्गज समीर अरोरा साहब के साथ।
ग्यारह बजे, बिल्कुल बिल्कुल, तो वो भी एक खास शो आ रहा है आपके लिए ग्यारह बजे, मिस मत कीजिएगा इसे। आइए बात करते हैं फिर वरुण के साथ, आशीष और नुपुर के साथ भी आज की खबरें, ट्रिगर्स और सारी ब्रोकरेजेस के बारे में। वरुण मॉर्निंग, करिए शुरुआत ट्रिगर्स और खबरों के साथ।
मॉर्निंग दीप। तो सबसे पहले ट्रिगर्स में अडानी ग्रीन एनर्जी, इस पर नज़र रखिएगा क्योंकि बोर्ड बैठक में फंड जुटाने पे विचार करेंगे। दूसरा I P O, जैसे कि अनिल सर ने कहा, एक तो मुथूट माइक्रोफिन है, इसकी लिस्टिंग है, टू नाइन्टी वन का इशू प्राइस था, इशू प्राइस है, और सूरज एस्टेट डेवलपर्स थ्री सिक्सटी का इसका इशू प्राइस है। आ, क्रिकेट में इंडिया साउथ अफ्रीका पहला टेस्ट जो है वो आज से शुरू होने वाला है डेढ़ बजे, आज से तीस दिसंबर तक ये चलेगा। ग्लोबली यूके यू के में ट्रेडिंग हॉलीडे है बॉक्सिंग डे के चलते, और हांगकांग का तो बाजार बंद है, आपको पता ही है क्रिसमस के चलते। I P O अपडेट में आज़ाद इंजीनियरिंग फाइनल डे का जो अपडेट है वो आपको बता रहा हूँ। कुल अस्सी पॉइंट छह टाइम्स ये भरा है, जिसमें रिटेल का हिस्सा तेईस पॉइंट आठ टाइम्स भरा है। इनोवा कैपटैप, इसका सेकेंड डे का अपडेट है, आज ये I P O बंद होने वाला है। टोटल तीन पॉइंट पाँच टाइम्स भरा है और रिटेल का हिस्सा पाँच गुना भर चुका है। अब बात करते हैं कुछ खबरों की, जिसमें सबसे पहले इन्फोसिस पे आप नज़र रखिएगा क्योंकि यहाँ पे ग्लोबल कंपनी ने सितंबर में इस कंपनी के साथ जो करार किया था जो ऑर्डर था उसको टर्मिनेट कर दिया है। करीब डेढ़ सौ करोड़ डॉलर के आसपास का यह करार था, यानी कि साढ़े बारह हज़ार करोड़ रुपए के आसपास का ये करार किया गया था, जिसको अब टर्मिनेट कर दिया गया है। और विप्रो, जो ओवर the weekend खबरें चल रही थी कि संजय जलोना साहब जो कि L T M I T के ex M D and C E O है, वो कंपनी को ज्वाइन कर सकते हैं, इस खबर का दरअसल इस कंपनी ने खंडन कर दिया है।
हम्म तो रखेंगे इन सभी काउंटर्स पर नजर, स्पेशली I T पर। नुपुर मॉर्निंग, बताएं आप कौन सी खबरें लेकर आई हैं?
बिल्कुल, गुड मॉर्निंग। पेटीएम के साथ शुरुआत करते हैं। कंपनी की तरफ से एक बड़ा अनाउंसमेंट आते दिखा, जहां पे उनका कहना है कि ए आई ट्रांसफॉर्मेशन के चलते हज़ार से ज़्यादा कर्मचारियों की कंपनी ने छटनी की है। यहाँ पे उनका कहना है कि ए आई ट्रांसफॉर्मेशन के चलते ऑपरेशन और मार्केटिंग विभाग में ये छटनी की गई है। तो पेटीएम आज फोकस में रहेगा। लिकर स्टॉक्स पर भी फोकस करके चलेगा, क्योंकि गुजरात सरकार ने गिफ्ट सिटी में लिकर कंजम्पशन को अब दे दी है मंजूरी। होटल, रेस्टोरेंट और क्लब्स में लिकर कंजम्पशन को अब गिफ्ट सिटी में मिल, मंजूरी मिलती हुई नजर आ रही है। पी एन सी इंफ्राटेक पर भी फोकस करके चलना है। बड़ी पॉजिटिव खबर है कंपनी के लिए। एन एच ए आई से कंपनी को सोलह सौ करोड़ का एक बड़ा ऑर्डर मिला है। उन्नाव लालगंज सेक्शन में एन एच थर्टी वन के अपग्रेडेशन के लिए इस प्रोजेक्ट पर कंपनी काम करेगी, जिसकी ऑर्डर साइज सोलह सौ करोड़ के आसपास की है। अनुपम रसायन, जहां पे जापान की एक मल्टीनेशनल केमिकल कंपनी से कंपनी को पाँच सौ सात करोड़ का एक ऑर्डर मिला है। New age polymer intermediate supply के लिए इस ऑर्डर के लिए कंपनी ने साइन किया है। जेके टायर, जहां पे क्यू I P बंद हो चुका है, उन्नीस तारीख को ये खुला था, बाईस दिसंबर को बंद हो गया। क्यू I P की इश्यू प्राइस तीन सौ पैंतालीस रुपये, मौजूदा भाव से देखेंगे तो दस रुपये दस परसेंट के डिस्काउंट पर है और क्यू I P के जरिए कंपनी ने पाँच सौ करोड़ रुपए जुटाए हैं। बायोकॉन के लिए पॉजिटिव खबर आती हुई दिखी है, जहां पे कंपनी ने जापान में एफ के बी इंजेक्शन की बिक्री के लिए करार किया है। बायोकॉन बायोलॉजिक्स जो कंपनी की एक कैटेगरी है उसमें ये करार किया गया, तो इस बायोकॉन आज फोकस मिलेगा। औरबिंदो फार्मा और जाइडस लाइफ साइंसेस पर भी फोकस करके चलना है, क्योंकि औरबिंदो फार्मा यू एस एफ डी ए की जो इंस्पेक्शन की गई थी, दस आपत्तियां वहां पे यू एस एफ डी ए ने जारी की है। ग्यारह से बारह दिसंबर के बीच प्री अप्रूवल इंस्पेक्शन की जांच हुई थी। अभी तक ये प्लांट जो है वो कामकाजी शुरू नहीं किया गया है, लेकिन फिर भी थोड़ी नेगेटिव खबर है औरबिंदो फार्मा के लिए। और लास्ट में जाइडस लाइफ साइंसेस, यहाँ पे ए पी आई प्लांट की जो जांच है वो पूरी की है यू एस एफ डी ए ने, चौदह से बाईस दिसंबर के बीच की गई थी। छह ऑब्जर्वेशन यहाँ पर यू एस एफ डी ए ने दिए, तो दोनों स्टॉक्स थोड़े नेगेटिवली रिएक्ट कर सकते हैं।
ओके, ये है आपके लिए कुछ और खबरों का रिएक्शन। वरुण बताएं, कुछ और खबरें भी हैं, फंड एक्शन भी है आपके पास?
तो सबसे पहले पॉलीकैब, यहाँ पे हमने आपको जो फ्राइडे को खबर बताई थी कि I T department इस कंपनी के प्रीमाइसेस को सर्च कर रहा है। इन्होंने इसको कंफर्म किया है, तो हमारी खबर पर मोहर लगी है। I T department ने मुंबई के कंपनी के कुछ परिसर और प्लांट में सर्च ऑपरेशन किया है और इसका इम्पैक्ट आपने देखा भी था, स्टॉक की धुलाई हुई थी फ्राइडे को। अडानी ग्रीन एनर्जी कंपनी ने solar energy corporation of India के साथ एक पावर परचेस एग्रीमेंट किया है। अठारह सौ मेगावाट के सोलार पावर सप्लाई के लिए करार जो है वो किया गया है। E M S limited company को करीब तीन सौ अट्ठावन करोड़ रुपए के ऑर्डर मिले हैं। उत्तराखंड अर्बन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट से ये ऑर्डर जो है वो कंपनी को मिला है। पाँच साल के लिए ऑपरेशन और देखभाल इस कंपनी को करना होगा। डालमिया भारत, यहाँ पे ब्लॉक डील हुई थी फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में। सेलर जो है वो है केशव पावर, नॉन प्रमोटर है। Six point five three lakh shares इन्होंने बेचे हैं, खरीदे हैं प्रमोटर डालमिया भारत रिफैक्ट्रीज ने यहाँ पे पूरे के पूरे शेयर्स। संवर्धन मदरसन, यहाँ पे भी नॉन प्रमोटर रजत जैन ने ten point seven five lakh shares बेचे हैं, खरीदे हैं रेणु सेगल ट्रस्ट ने जो कि प्रमोटर है, पूरे के पूरे शेयर इन्होंने खरीदे हैं। We guard में यहाँ पे भी प्रमोटर की तरफ से पैंतालीस लाख शेयर्स बेचे गए हैं, खरीदने वाले Aditya Birla Sun Life mutual fund और मोतीलाल ओसवाल म्यूचुअल फंड ने यहाँ पे शेयर्स खरीदे हैं। और आखिरी में ओला इलेक्ट्रिक, यहाँ पे I P O के लिए इन्होंने फाइनली अर्जी दे दी है। I P O में नौ पॉइंट पाँच दो करोड़ नए शेयर जो है वो बेचे जाएंगे, करीब पाँच हज़ार पाँच सौ करोड़ ये कंपनी जुटा सकती है। और भावेश अग्रवाल यहाँ पे शेयर बेच सकते हैं जो कि इस कंपनी के को फाउंडर एंड सी ई ओ है।
ओके, ये है आपके लिए सारे के सारे खबरों का एक्शन। ब्रोकरेजेस जान लेते हैं एफ I R. Morning आशीष, बताएं क्या कह रही है आज की रिपोर्ट।
गुड मॉर्निंग दीपांशु, सिर्फ तीन रिपोर्ट्स हैं आज हमारे पास। सबसे पहले भारत इलेक्ट्रॉनिक्स सी एल एस ए की तरफ से काफ़ी बढ़िया रिपोर्ट आई है, जहां पर खरीदारी के राय के साथ टारगेट प्राइस बढ़िया इंक्रीज किया है, एक सौ चौवन रुपये से बढ़ाकर दो सौ सात कर दिया है। भाव चल रहा है एक सौ पचहत्तर रुपये का। ये मान रहे हैं कि make in India order win के चलते बड़ा फोकस यहाँ पर देखने को मिल रहा है, लगातार बड़े ऑर्डर मिल रहे हैं। इसी के चलते इन्होंने ई पी एस के अनुमान में अगर आप देखें तो पाँच से लेकर सात परसेंट की बड़ी बढ़ोतरी की है। दिन के दौरान ये रिपोर्ट आपको विस्तार से बताऊंगा। जे कुमार इंफ्रा यहाँ पर भी देखिए सी एल एस ए की तरफ से रिपोर्ट आई है, खरीदारी की राय को बरकरार रखा गया और लक्ष्य जो है तीन सौ पिचासी रुपये से सीधे बढ़ाकर सात सौ बीस रुपये का टारगेट दिया है। चार सौ पचानवे रुपये का भाव चल रहा है। मान रहे कि जिस प्रकार से अर्बनाइजेशन के ऑर्डर्स में हो रहे हैं इसका एक बड़ा बेनिफिट देखने को मिलेगा और ई पी एस के जो एस्टिमेट्स हैं यहाँ पर भी इन्होंने बढ़ाए हैं। अंत में कैनफिन होम्स मॉर्गन स्टैनली की तरफ से रिपोर्ट आई है, ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखा है, सात सौ पैंसठ रुपये का भाव टारगेट इनकी तरफ से पूरे हजार रुपये का। और ये बता रहे कि इकरा ने इनकी लॉन्ग टर्म डेट की रेटिंग जो है बढ़ाकर ट्रिपल ए की कर दी है। इसके चलते जो कॉस्ट ऑफ फंड्स है ये गिर जाएगा, तो इसका एक बेनिफिट यहाँ पर देखने को मिलेगा। आर ओ ईज में इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा और जो वैल्यूएशन है ये भी अट्रैक्टिव है। इसी के चलते सात सौ पैंसठ का भाव और हजार रुपए का टारगेट दिया है।
तीन ही रिपोर्ट है बस।
सिर्फ तीन रिपोर्ट है, तीनों अच्छी रिपोर्ट,
लेकिन तीनों अच्छी है। हाँ, फॉर ए चेंज। कई बार आप दस दस बारह भी लाते हैं, लेकिन उसमें हमें एक भी पसंद नहीं आती है। आज आप तीन में से तीन
तीनों अच्छी है।
अच्छी रिपोर्ट
अच्छी लेके आए, वेरी गुड, नाइस। तो ये है ईयर एंड पर और रिपोर्ट्स कम हो जाएगी, उसमें कोई आशीष की तरफ से ऐसा कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है कि आशीष कम पढ़ना चाहता है, लेकिन कोई रिपोर्ट आए तब तो ना। तो ज़्यादातर एफ आई सब छुट्टी के मूड में चले जाते, तो आप अपनी छुट्टियां लिंक क्यों नहीं करते इसके साथ?
बिल्कुल, सब छुट्टी के मूड में।
अगले साल ध्यान रखिएगा।
मैं तो दीपांशु को काफ़ी बार कह रहा हूँ कि कर दे सर।
हाँ, नहीं नहीं, काफ़ी बार नहीं, एक ही बार, काफ़ी बार बोलने में फिर दीप सुनता नहीं है। एक ही बार बोलो, अगले साल के लिए ध्यान रखना इसी टाइम।
ठीक है सर, नोटेड।
दीप साल भर तक नहीं मांगेगा छुट्टी।
साल भर फिर नहीं दे। हाँ <laughs> मैं वही बोल रहा था।
हाँ, साल भर, अगले साल दिसंबर के यही टाइम पे जब रिपोर्ट्स कम आती है। ओके, आइए बढ़ते आगे और हमारे सारे एक्सपर्ट का किया जाए स्वागत। वक्त है पिक ऑफ the week का। तैयार है हमारे सारे के सारे एक्सपर्ट। सुप्रभात आप सभी को। इस साल का आखिरी हफ्ता, हिमांशु जी करिए शुरुआत। Good morning.
Good morning to you Anil ji, good morning Deep, good morning everyone. Anil ji, pick of the week के तौर पर खरीदारी का आइडिया है और खरीदारी करनी है पतंजलि में, जिसमें मुझे लगता है ब्रेकआउट की तैयारी है। एक अच्छा अपमूव स्टॉक में देखने को मिला और मुझे लगता है कि इस हफ्ते स्टॉक में एक अच्छा ब्रेकआउट होता होता हुआ नजर आ सकता है। इनफैक्ट पिछले कुछ सालों के ब्रेकआउट लेवल पर, इन्फ्लेक्शन पॉइंट पर ये स्टॉक खड़ा है, जिसमें से एक, एक बड़े ब्रेकआउट की तैयारी है। सोलह सौ इक्कीस रुपए के आसपास अनिल जी इसका क्लोज है, इन्हीं लेवल्स पे खरीदारी करेंगे। पंद्रह सौ पचहत्तर रुपए का यहाँ पर एक स्टॉप लॉस लगाना है और इस हफ्ते के लिए सत्रह सौ चालीस और अठारह सौ रुपए के दो टारगेट्स के लिए पतंजलि रहेगा इस हफ्ते का पिक ऑफ the week.
सत्रह सौ चालीस अठारह सौ दो टारगेट के लिए करें खरीदारी पतंजलि में। ये राय आपके लिए हिमांशु जी की तरफ से। सेठी साहब सुप्रभात, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। बताएं sir pick of the week.
Good morning Anil ji, good morning Deepanshu. Anil ji, आज का जो मेरा पिक ऑफ the day है, दो स्टॉक्स है पिक ऑफ the day में, एक कैश मार्केट का स्टॉक भी और एक फ्यूचर्स का स्टॉक है। जो फ्यूचर्स कैटेगरी से पिक ऑफ the day है वो है,
Hello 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 hello, एक minute, pick of the week. अरे आज मतलब आप मतलब मंडे को मंडे ही मानते, ट्यूसडे को मंडे नहीं मानते?
अच्छा नहीं नहीं बिल्कुल पिक ऑफ the week समझ लिया। वैसे मैं आज ट्यूसडे भी एक्स्ट्रा में हूँ, मेरा नहीं रहता है, मेरा थर्सडे रहता
आ, अच्छा, तो पैनल के आपके जो दोस्त लोग छुट्टियां मार रहे हैं उनके बदले में आप काम कर रहे हैं आज, राइट?
है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अरे वाह, तो उनकी तरफ से तो आपको धन्यवाद मिलना ही चाहिए इन काइंड, हमारी तरफ से इन वर्ड्स बहुत बहुत धन्यवाद सेठी साहब। <laughs> बताएं sir pick of the week.
तो बिल्कुल अनिल जी, आज का जो मेरा फ्यूचर सेगमेंट से पिक ऑफ the week है, एक मेटल स्टॉक है, जे एस पी एल में खरीदारी करने की सलाह है, जो कल सात सौ छब्बीस पे बंद हुआ। खबरें पॉजिटिव है, कुछ इन्होंने राष्ट्रीय इस्पात निगम के साथ भी कुछ करार किया है, बाकी इनका कोई नया प्लांट भी शुरू होने जा रहा है। और वैसे भी जिस तरह से जो यू एस में डॉलर इंडेक्स में गिरावट आई है, मुझे लगता है मेटल्स के लिए अच्छे दिन चल रहे हैं। तो जे एस पी एल में खरीदारी करने की सलाह है for a target of seven forty, stop loss of seven one five.
और जो कैश मार्केट का स्टॉक है जिसमें आज as a pick of the week या पिक ऑफ the day जो देना चाहूंगा अनिल जी, वो स्टॉक है ई एम एस। ये भी आज फोकस में रहना चाहिए। एक अच्छी क्वालिटी की कंपनी है, नई लिस्टिंग है, वाटर रिलेटेड इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स करती है और इसमें खरीदारी करने की सलाह रहेगी। चार सौ सत्रह पे बंद हुआ, चार सौ पैंतालीस का टारगेट, चार सौ दस रुपए का स्टॉप लॉस।
ओके, तो ये दो स्टॉक है जहां पर खरीदारी करने का है, एक फ्यूचर्स का जे एस पी एल, दूसरा कैश मार्केट का जहां पर ई एम एस में खरीदारी करनी है। चार सौ दस का स्टॉप लॉस, चार सौ हाँ चार सौ पैंतालीस का टारगेट। परफेक्ट। आइए बंसल जी का भी किया जाए भरपूर स्वागत। Bansal ji, very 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 good morning. बताएं सर, इस हफ्ते के लिए कुछ पसंद है आपको छुट्टियों के अलावा?
Very very good morning Anil ji, good morning Deepanshu. Anil ji, एक तो मैंने वीकेंड पे एक नई चीज सीखी है आपके, मतलब कि काफी फैन मिले थे अनिल जी। एक तो मैंने वीडियो आपके साथ शेयर करा था, फिर एक अनिल जी फैमिली मिली थी कुणाल जी के घर के पीछे एक गोल्फ कोर्स है, नोएडा गोल्फ कोर्स, तो वहां पर मिले था पूरा का पूरा एच यू अनिल जी।
हाँ,
आपके ढाई ढाई आठ फैन थे अनिल जी, और भाभी जी ने स्पेशल आपको बोला है कि बोलने के लिए ऑन एयर। और एक अनिल जी अंग्रेजी में सीखा, जैसे आपने वेरी वेरी गुड मॉर्निंग बोला तो एक चीज नहीं सीखी अनिल जी, और आपकी आप ही की एक फीमेल फैन ने बोला आपको बोलने के लिए कि अनिल जी को ऐसे विश गुड मॉर्निंग मत बोला करो, उनको बोला करो wish you a pleasant and a peaceful morning. तो अनिल जी मैं तो लिख के लाया था, आप अगर मेरे पास शुरू में आगे होते तो मैं लिखा हुआ निकालने में समय लगा मेरे को, अच्छा हुआ समय लगा।
अच्छा, हाँ, हम्म,
तो ये सारे मैसेजेस थे आपके लिए अनिल जी जो मैंने आप तक पहुंचा दिए।
धन्यवाद।
और वो जो अनिल जी जिसका आपने फायर पान खाया था अनिल जी, मतलब कि he is dying to share a video Anil ji, मुझसे वीडियो शूट करवाना चाहते हैं।
हाँ हाँ हाँ,
कल मतलब कि क्रिसमस के दिन अनिल जी खाली थे, मतलब कि दुकान छोड़ के बाहर आए, कह रहे सिंघवी साहब के लिए मैसेज है। तो मैंने कहा यार बाहर गाड़ियों की मारामारी लगी हुई है, अगर आप बोले तो अनिल जी उसका मैसेज भी रिकॉर्ड करके शेयर कर दूं सोशल मीडिया पर।
बिल्कुल, जो आप देखो ऐसा है, वैसे भी जो आपको करना वो तो आप करोगे ही, है ना, तो फिर मेरी तरफ से सब चीज़ों के लिए हाँ ही समझो, ज़्यादा बढ़िया।
जी।
लेकिन बंसल जी, आपके जरिए जितने भी हमारे एक्सटेंडेड फैमिली मेम्बर, दर्शक जो भी हमें लगातार देखते हैं, प्यार करते हैं, उन सबको मेरी तरफ से धन्यवाद। इंस्टेंटली दे दिया कीजिए और वापस मिले तब भी बहुत बहुत धन्यवाद। आ, इसी तरह से आप अपना प्यार आशीर्वाद बनाए रखिए और मोटिवेशन मिलता है कुछ अच्छा काम करने के लिए, अच्छी मेहनत करने के लिए।
मोटिवेशन मिलता है, बिल्कुल सर, बिल्कुल, एब्सोल्युटली।
जब और दीप, इस बार ऐसा हुआ कि जब मैं तिरुपति भी था परसों, तो थोड़ा सरप्राइज मुझे एक चीज़ मिला कि जनरली हम लोग हिंदी चैनल हैं और नेचुरली दक्षिण भारत के जितने लोग हैं तो उनको थोड़ा सा हिंदी समझने में मुश्किल होती है, और स्पेशली नंबर्स, वो मतलब उनकी छोड़ो, मुंबई के भी हमारे कितने लोग हैं जो आ, कई बार चक्कर खा जाते हैं हिंदी में, है ना।
हिंदी में अगर आप नंबर्स बोलो, हाँ बिल्कुल,
सत्तर से, से लेके नब्बे तक वाला जो मामला है ना, सत्तर से सौ तक वाला मामला, उसमें बहुत लोगों को, लेकिन आ, मतलब जो एकदम दक्षिण भारतीय लोग थे, कम से कम दस से बारह पंद्रह लोग मुझे ऐसे मिले, हाँ, जो मतलब अपनी वो टूटी फूटी हिंदी में बोले बोले सर हम देखते हैं और बड़ा मज़ा भी आता है और हमको समझ लेते हैं, तो बोले कि थोड़ा आप इंग्लिश के नंबर्स बोलेंगे तो ज़्यादा बेहतर, उनकी रिक्वेस्ट भी थी।
सबसे मुश्किल है, <laughs> सबसे मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। अरे वाह, हाँ कि नंबर्स इंग्लिश में
और एक तो लेडी थी जिनके पास में तीन छोटे छोटे से बच्चे थे एकदम बिल्कुल, जिनको देख के मैं सोच भी नहीं सकता था ये भी Zee Business देखते होंगे। तो उन्होंने बोला आप अनिल सर है ना, मतलब हाँ बड़ी चीज़ है।
आइडेंटिफाई कर लिया। अरे वाह,
तो मतलब मुझे ये तो समझ में आता था बैंगलोर तक ठीक है, काफ़ी लोग देखते हैं, हैदराबाद में भी है, लेकिन मतलब इतना दूर साउथ में, स्पेशली तमिलनाडु वगैरह एरिया में, ये थोड़ा सरप्राइजिंग है।
डीप साउथ
अच्छा चलिए, बहुत बढ़िया, धन्यवाद बंसल जी।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
बताएं सर अब इस हफ्ते का शेयर
अनिल जी, हफ्ते के लिए दो शेयर निकाल के लाया हूँ, जिम्मेवारी निभा रहा हूँ। मेरे जो चार्ट कॉर्नर पार्टनर है अनिल जी, वो मतलब कि हॉलीडे बना रहे हैं। तो दो स्टॉक हैं। पहला तो फ्यूचर सेगमेंट से जुबिलेंट फूडवर्क है, पाँच सौ अस्सी के राउंड की क्लोजिंग है। पहले भी मैंने और कुणाल जी ने रिकमेंड करा है, पाँच सौ पचास का लगाना है स्टॉप लॉस, छह सौ बाईस एंड छह सौ तीस के टारगेट के लिए जुबिलेंट फूडवर्क पर खरीदारी की राय है। और दूसरा स्टॉक जो काफी अच्छा लग रहा है वो है जय कुमार इंफ्रा, जिस पर अभी आशीष रिपोर्ट भी शेयर कर रहे थे। चार सौ चौरानवे के अराउंड चल रहा है। स्टॉक ने दो हज़ार पंद्रह के हाइस को निकाला है, अनचार्टेड टेरिटरी में आया है। तीन से चार महीने का नजरिया बनाना है। छह से छह सौ पैंसठ रुपए के लक्ष्य के लिए जय कुमार इंफ्रा में निवेश की राय है। और दोनों स्टॉक जो है ना मेरे और कुणाल जी के कंबाइंड है, आज वो है नहीं।
कंबाइंड क्यों? मतलब ये तो आपके दोनों पिक ऑफ the week तो अलग अलग होती है, और अगर आपको उनके बिहाफ पे देना है तो एक आपका रखो एक उनका रखो,
Anil ji,
हाँ,
ऐसे कंबाइंड थोड़ी चलेगा।
अनिल जी पता नहीं ना कौन सा चल जाए, किसको अपने पास रखना है, किसको कुणाल जी के पास देना है।
हाँ
तो अभी दोनों कंबाइंड अनिल जी, जब टारगेट हिट होगा तब स्टैंप लगाने के टाइम देख लेंगे अनिल जी।
अच्छा, दोनों लिए भी जे लेटर पे है, जे कुमार और जुबिलेंट फूड। मैं आइडिया दूं आपको, चाहे तो मैं बता देता हूं कौन सा आपको लेना चाहिए।
जी अनिल जी।
जे कुमार इंफ्रा रख दो आपका, आप अपना वो रख दीजिए उस पर वजन जो भी रखना है, बाद में आपको पता चलेगा मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ।
हम्म,
नहीं अनिल जी, आपने सिखाया था कि वो जो अच्छी वाली चीज है ना वो ऑन एयर मतलब कि दिखाने के लिए दूसरे को देनी चाहिए। तो अनिल जी जय कुमार इंफ्रा कुणाल जी को दे रहा हूँ।
<laughs> चलो अच्छा, एक चीज बताओ खाली इन शॉर्ट, अगर आपको मौका मिले कुणाल जी और मेरे को दोनों में से एक को चूज करना, किसको करोगे? आज गए, आज
अब गए, अब गए।
ऑफ कोर्स अनिल जी, आपको कुणाल जी तो है भी नहीं, सुन भी नहीं रहे।
बंसल जी गए कल। चलिए आगे पता चलेगा। आइए सुमित जी का स्वागत। गुड मॉर्निंग सुमित जी। हाँ, साल के आखिरी हफ्ते में सुमित जी दिख रहे हैं एकदम तरोताजा, स्माइलिंग, एवर स्माइलिंग, शाइनिंग। बताएं sir pick of the week.
Good morning Anil ji, good morning. बिल्कुल अनिल जी, आखिरी हफ्ता है साल का और वैसे भी अनिल जी तीन दिन की छुट्टी के बाद है तो अच्छा लगता है वैसे भी, और वीकेंड एंजॉय करें तो और भी अच्छा लगता है।
क्या बात है, वेरी नाइस।
तो जी तो अनिल जी, अभी इस हफ्ते के जो चार ट्रेडिंग डेज है उसके अंदर जो स्टॉक अभी चार्ट्स के ऊपर बढ़िया दिख रहा है वो है आयशर मोटर। ऑटो सेक्टर के अंदर यहाँ से मोमेंटम बन सकता है, तो आयशर मोटर यहाँ पे चार हजार के आसपास खरीदारी करके चलने का सलाह रहेगा। आयशर मोटर में जो नीचे में सपोर्ट है तीन हजार नौ सौ, तीन हजार नौ सौ पांच के पास है, तो तीन हजार नौ सौ पांच का इसके अंदर स्टॉप लॉस बनेगा। और इस हफ्ते में जो ऊपर में टारगेट देखने को मिल सकते हैं इकतालीस सौ पचास, इकतालीस सौ इसका पहला टारगेट होगा, इकतालीस सौ पचास इसका दूसरा टारगेट होगा। तो खरीदारी करें आयशर मोटर तीन नौ जीरो पाँच के स्टॉप लॉस से इकतालीस सौ, इकतालीस सौ पचास के टारगेट के लिए।
चार हजार एक सौ, चार हजार एक सौ पचास दो टारगेट इस हफ्ते के लिए खरीदे आयशर मोटर्स। और इस हफ्ते के लिए दोस्तों को सेठी साहब बता चुके हैं कैश का और फ्यूचर का, लेकिन सेठी साहब की लिस्ट होती है हमेशा लंबी। आइए जानते कुछ और स्टॉक जो सेठी साहब को पसंद है आज या फिर इस हफ्ते के लिए, बताएं सर।
बिल्कुल अनिल जी, पिक्स देने के पहले अनिल जी, जो राकेश जी अभी दुविधा में थे और आपने जे के I L का उनमें से चूज करने बोला, ये जे के I L stock हाल ही में मैंने चार सौ अट्ठाईस के लेवल्स पे रिकमेंड किया हुआ है तीस नवंबर को, और वहां से पंद्रह परसेंट के इसने रिटर्न्स दिए हैं over the last twenty twenty five days. तो एक अच्छा स्टॉक है और अच्छे रिटर्न्स दिए हैं, मैंने भी इसको हाल ही में रिकमेंड किया था। अनिल जी, जो आज का मेरा दूसरा एफ एंड ओ स्टॉक है जिसमें खरीदारी करनी है वो है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड बी ई एल। आ, इसमें आज के टारगेट रहेंगे एक सौ बयासी के, स्टॉप लॉस रखना है एक सौ सत्तर का। एक बहुत ही दमदार क्वालिटी की डिफेंस कंपनी है और जिस तरह से डिफेंस सेक्टर में चल रहा है या फोकस है या जो ऑर्डर्स रेगुलर इंटरवल पे मिलते हैं, आज कोई ब्रोकरेज रिपोर्ट भी है, काफी बुलिश रिपोर्ट है इस पे, मुझे लगता है ये स्टॉक अच्छा करेगा, तो इसमें खरीदारी करने की सलाह। तीसरा स्टॉक है अनिल जी, मैकडावल में खरीदारी करने की सलाह। एक हज़ार छिहत्तर पे क्लोज हुआ क्लोज हुआ कल आ, कल मतलब सॉरी फ्राइडे को। ग्यारह सौ के आज के टारगेट है, एक हज़ार पैंसठ का स्टॉप लॉस रखना है। चौथा एक public sector banking stock P N B पे खरीदारी करने की सलाह है, नवासी पे कल फ्राइडे को क्लोज हुआ, चौरानवे का टारगेट, सत्तासी का स्टॉप लॉस। और last but not the least जो फाइनल स्टॉक है आ, वो एक ऑटो स्टॉक रहेगा, हीरो मोटोकॉर्प में खरीदारी करने की सलाह है for a target of four thousand, stop loss of three nine one zero.
हम्म तो ज़्यादातर बड़े स्टॉक्स ही पसंद आ रहे हैं सीरीज आपको। एक ई एम एस है, इस पर रखिएगा नज़र। इसके अलावा J S P L, B E L, United Spirits, P N B और हीरो मोटो, यहाँ पर आपको एक्शन बनते हुए दिख सकता है। इन सारे काउंटर्स पर भी रखिएगा नजर। आइए I T Anil ji से हम इनके बारे में बात कर ही रहे थे। चार्ट्स पर थोड़े लेवल्स ले लिए जाएं। इन्फोसिस, पहले हिमांशु जी इस पर नजर डालिए। नेगेटिव खबर है, साढ़े बारह हजार करोड़ का लॉन्ग टर्म एक कॉन्ट्रैक्ट है जिसको कैंसिल कर दिया गया है। चार्ट्स पर इन्फोसिस वैसे तो फ्राइडे को एक्टिव था, अगर आज रिएक्ट करता है तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस कहाँ दिखती है सर?
दीप, मुझे लगता है कि इस नेगेटिव न्यूज के चलते अगर स्टॉक पंद्रह सौ पंद्रह सौ बीस के ट्रेजेक्टरी में मिलता है तो वो खरीदारी का अच्छा मौका होना चाहिए। एक काफी स्टिफ रेजिस्टेंस थी पंद्रह सौ रुपए के आसपास, जैसे स्टॉक उसके ऊपर निकला था स्टॉक ने एक ही दिन में लगभग चार पर, चार पांच परसेंट की तेजी दिखाई थी। तो मुझे लगता है पंद्रह सौ पंद्रह सौ बीस एक सपोर्ट जोन है जहां पर क्लियरली आपको खरीदारी करनी चाहिए। स्टॉप लॉस के तौर पर चौदह सौ अस्सी रुपए का क्लोजिंग बेसिस पर स्टॉप लॉस मेंटेन किया जा सकता है अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं। पोजिशनली चौदह सौ चालीस चौदह सौ पचास रुपए का स्टॉप लॉस बनेगा और मुझे लगता है गिरावट पे खरीदारी की जा सकती है।
गिरावट में खरीदारी की जा सकती है। विप्रो के लिए भी आ, आ, सवाल एक ले लेते हैं, क्योंकि विप्रो का भी हमने एक बड़ी रैली देखी थी। हालांकि कंपनी ने खंडन किया है कि संजय जलोना साहब का कोई प्लान नहीं है कंपनी ज्वाइन करने का। बंसल जी, बड़ी रैली के बाद विप्रो खबर का तो उन्होंने खैर खंडन किया है, बट रिएक्शन के हिसाब से यहाँ पर चार्ट्स के इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या होंगे?
दीपांशु, चार्ट देखें तो विप्रो का चार्ट भी एक्सट्रीमली पॉजिटिव है और अगर खबर के चलते स्टॉक में करेक्शन आती है, स्टॉक चार सौ चालीस से लेकर चार सौ पैंतालीस के बैंड में मिलता है तो खरीदना चाहिए। ब्रेकआउट के स्तर हैं, ब्रेकआउट के बाद अगर कोई करेक्शन आती है चार सौ चालीस चार सौ पैंतालीस के बैंड में खरीदना चाहिए और टारगेट्स यहाँ बैठते हैं चार सौ नब्बे चार सौ पचानवे के, स्टॉप लॉस लगाना चाहिए चार सौ अट्ठाईस के अराउंड का।
ओके, तो यह है आपके लिए विप्रो, इस पर भी देखते हैं। और अनिल जी ने तो खैर कहा ही है निचले स्तरों पर आप खरीदारी के ही मौके ढूंढिए। यहाँ पर आपको एक रिएक्शन आते हुए दिख सकता है आज ट्रेड में। विप्रो और इन्फी दोनों ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। पेटीएम, इनके इस पर भी एक राय लेनी है। सेठी साहब, एक पेटीएम पर राय दें। हजार लोगों की ये छटनी कर रहे हैं बट ए आई ट्रांजिशन कर रहे हैं, तो किस तरह से इस खबर को लेना चाहिए? रिसेंटली ऑफ कोर्स जो डिजिटल लेंडिंग पर रोक लगी थी उसका एक इंपैक्ट इन पर आया था, बट उसके बाद अब पेटीएम इस खबर पर कैसा रिएक्शन दिखा सकता है सर?
नहीं, बिल्कुल दीपांशु, देखिए स्टॉक एक अच्छी चाल में चल रहा था, बट जो खबरें नेगेटिव आई उसके बाद हमने गिरावट देखी। अब मुझे लगता है ये जो आज की खबर है उसको पॉजिटिवली लेना चाहिए, जो इनका फोकस रहेगा ए आई के ऊपर, और बाकी करेक्शन के बाद अब ये स्टॉक यहाँ पे एक होल्ड तो एटलीस्ट बनता ही है। बाकी यहाँ से अच्छे मुझे लगता है अच्छे अपसाइड देखने चाहिए इस स्टॉक।
ओके, तो देखते हैं आज पेटीएम पर कैसी मूव आती है, इस खबर का रिएक्शन किस तरह कंपनी पर आएगा। आ, अनुपम रसायन, यहाँ पर एक मल्टीनेशनल कंपनी से इन्हें पाँच सौ करोड़ का ऑर्डर मिला है, ये इंटरेस्टिंग खबर है। सुमित जी एक बार जरा नजर डालेंगे, वैसे फ्राइडे को एक्टिव नहीं था स्टॉक, डेढ़ परसेंट नीचे बंद हुआ है, बट अच्छी खबर है पाँच सौ करोड़ का ऑर्डर मिला है।
कौन सा स्टॉक बोला दीपांशु आपने?
अनुपम रसायन एक हज़ार आठ के लेवल पर बंद हुआ था सर फ्राइडे को।
दीपांशु, स्टॉक के अंदर मोमेंटम बन सकता है, स्टॉक के अंदर पोजीशंस होल्ड करके चले। स्टॉक के अंदर मेरे को लग रहा है कि आने वाले समय के अंदर एक बढ़िया तेजी ऊपर की तरफ देखने को मिलनी चाहिए। एक हजार या नौ सौ नब्बे तक कोई भी डिप आता है तो लोअर लेवल्स पे खरीदारी कर सकते हैं। ऊपर के अंदर इसमें जो मोमेंटम देखने को मिल सकता है एक हजार पचास, एक हजार साठ ये लेवल देखने को मिल सकते हैं।
एक हज़ार पचास और एक हज़ार साठ के लेवल्स भी इस पर आपको आते हुए देख सकते हैं। देखते हैं आज खबर के बाद ये कैसा रिएक्शन दिखाएगा। पीएनसी इंफ्रा, इनके लिए भी अच्छी खबर है, एक ऑर्डर विन यहाँ पे भी है, सोलह सौ करोड़ का ऑर्डर इन्हें एन एच ए आई की तरफ से मिला है। सेठी साहब, पीएनसी इंफ्रा कैसा लगता है? इनके लिए भी अच्छा ऑर्डर आया है सर,
नहीं, अगेन एक पसंदीदा स्टॉक रहा है और कई बार मैंने इस स्टॉक को रिकमेंड किया है। अभी सामने तुरंत नहीं निकाल सकता कि हाल ही में भी ये रिकमेंडेड स्टॉक है। आ, एक अच्छी क्वालिटी की इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी और वैल्यूएशन के लिहाज से कंपेयर करेंगे बाकी पीयर्स से तो काफ़ी सस्ता। और आज जो ये ऑर्डर विन की खबरें हैं, मुझे लगता है उस पर एक अच्छा उछाल इस पर आना चाहिए और over medium to long term यहाँ से अच्छे अपसाइड की उम्मीद है, तो स्टॉक में बिल्कुल खरीदारी करने की, बने रहने की सलाह है।
खरीदारी करिए, बने रहिए। ये है आपके लिए P N C infra. J K tyre, Himanshu ji, J K tyre का एक बार चार्ट देख लें। क्यू आई पी के फाइनल फिगर हमारे साथ आ गए हैं। इशू प्राइस तीन सौ पैंतालीस का है। फ्राइडे के क्लोज से देखें तो करीब करीब दस परसेंट के डिस्काउंट पर उन्होंने इशू प्राइस तय किया है, बट क्यू आई पी में अच्छी डिमांड थी, पाँच सौ करोड़ उन्होंने क्यू आई पी के जरिए जुटा भी लिए हैं। अब चार्ट्स पर लेवल्स बताएं सर।
दीप, एक स्ट्रॉन्ग चार्ट है, तो मुझे लगता है कि गिरावट पर खरीदारी की जा सकती है और अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं, आपके पास स्टॉक में ऑलरेडी पोजीशंस हैं, तो तीन सौ पचपन रुपए का एक स्टॉप लॉस लगाकर स्टॉक में बने रहें। मुझे लगता है कि अगर कोई डिप मिलता भी है तो स्टॉक में खरीदारी देखने को मिलेगी और मुझे लगता है कि पोजिशनली थोड़ा सा अगर स्टॉक को समय दे तो चार सौ पच्चीस चार सौ पचास रुपए तक के भी टारगेट्स आने वाले कुछ हफ्तों में जेके टायर्स में देखने को मिल सकते हैं।
हम्म ये है आपके लिए जेके टायर जहां पर रखनी है नजर। सेठी साहब, आपकी भी कोई राय सर जेके टायर के काउंटर पर?
इसने दीपांशु, स्टॉक पे मैं बुलिश रहा हूं और अभी भी बुलिश हूं। मुझे लगता है क्रूड में भी जिस तरह की गिरावट देखी गई है, मतलब despite so much of tension around, crude में कोई बहुत ज़्यादा तेजी नहीं हुई है और क्रूड एक अच्छे लेवल्स पे है और उस पर आ, जो टायर स्टॉक्स है उनमें एक अच्छी तेजी बनती है और कंपनी का परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा रहा है और कंपेयर टू इट्स पीयर्स ये स्टॉक भी वैल्यूएशन के लिहाज से भी अट्रैक्टिव लगता है। स्टॉक में बिल्कुल खरीदारी करने की या बने रहने की सलाह रहेगी। अच्छा, good stock for medium to long term.
Okay okay, ये है आपके लिए जेके टायर। देखते हैं आज कैसा एक्शन ये आपको आते हुए दिखाएगा, बट इंटरेस्टिंग काउंटर है, नजर में रह सकता है। बाकी ऑटो और टायर स्टॉक्स पर ही नजर रहेगी। बायोकॉन, uh, इनके लिए एक खबर है, जापान में एफ के बी इंजेक्शन की बिक्री के लिए उन्होंने सैंडोज के साथ करार किया है, इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। बंसल जी, एक बार बायोकॉन के चार्ट पर नजर डालें, ढाई सौ के थोड़ा नीचे बंद हुआ था फ्राइडे को,
जी दीपांशु, थोड़ा सा ढाई सौ के नीचे बंद हुआ था और टेक्निकली देखें तो नीचे में दो सौ बयालीस एक सपोर्ट है, तो जिनके पास है दो सौ चालीस के स्टॉप लॉस के साथ बने रहने की राय है। और दीपांशु ऊपर में दो सौ चौवन तक जा सकता है। और दीपांशु नई खरीदारी की अभी राय नहीं है, एक बार वेट एंड वॉच करेंगे, खुलने के बाद कोई पॉजिटिव क्रॉस ओवर देखने को मिलता है तब खरीदेंगे, एल्स जिन्होंने लिया हुआ है वो होल्ड करें।
लिया हुआ है तो होल्ड करें। फ्रेश खरीदारी की इसमें या फ्रेश ट्रेड की इस समय राय इस काउंटर पर नहीं बन रही है। बट आइए और भी कौन से स्टॉक्स हैं जहां पर राय आपको बनानी है, और अनिल जी आपको एक और स्टॉक ऑफ the day भी देने के लिए तैयार हैं।